तो लॉजिक गेट्स हमारा खत्म हो गया। अगला टॉपिक जो है वो हमारे पास है जंक्शन ट्रांजिस्टर। जंक्शन ट्रांजिस्टर, ठीक है ना। अब ट्रांजिस्टर किसे बोला जाता है? तो ट्रांजिस्टर एक थ्री टर्मिनल डिवाइस है, ठीक है ना, थ्री टर्मिनल डिवाइस है जिसके कई सारे यूजेस होते हैं, लेकिन जनरली हम उसे यूज कर लेते हैं एम्पलीफायर की तरह। Generally used as an amplifier, एक एम्पलीफायर की तरह उसे यूज कर लिया जाता है। अब एम्पलीफायर क्या होता है, कैसे काम करता है, वो सब हम आगे देखेंगे, पर अभी तो बस ये समझो कि एक थ्री टर्मिनल डिवाइस है, यानी इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, ठीक है। अब one type of SEMI CONDUCTor, one type of SEMI CONDUCTor is sandwiched, बीच में रखा जाता है बिटवीन द अदर टाइप, दूसरे टाइप के SEMI CONDUCTor के। जैसे अगर तुम देखो तो कुछ ऐसी सिचुएशन होती है कि ये अगर आपका ट्रांजिस्टर है और ठीक है ना, इस साइड को मैंने अगर एन रखा है तो इस साइड को भी मैं एन रखूंगा और पी को रखा जाएगा बीच में। या आप क्या बना सकते हो, पी को ले सकते हो साइड में, यहाँ भी आ जाएगा पी और बीच में आ जाएगा एन। तो ये कहलाता है एनपीएन ट्रांजिस्टर और ये कहलाता है पीएनपी ट्रांजिस्टर। तो जैसा कि हम देख सकते हैं एक टाइप का SEMI CONDUCTor बीच में क्या है, सैंडविच्ड है एक तरह से, ठीक है। अब कोई से भी टाइप का SEMI CONDUCTor हो, इन्हें कुछ नाम दिया गया है। जो लेफ्ट साइड का टर्मिनल है, जैसे कि मैंने कहा तीन टर्मिनल होते हैं, तो इस तरह से तीन टर्मिनल बनाए जाते हैं। जो लेफ्ट साइड का टर्मिनल है इसे हम बोलते हैं एमिटर, और जनरली राइट साइड में जो रहता है वो रहता है आपका कलेक्टर, और बीच का जो टर्मिनल होता है उसे हम नाम देते हैं बेस। तो ये टर्मिनोलॉजी याद रखनी है। बेसिकली बीच वाला जो होता है वो बेस रहेगा और उसके एक साइड पे एमिटर और एक साइड पे कलेक्टर रहता है। तो इस तरह से तीन टर्मिनल होते हैं किसी भी ट्रांजिस्टर के। अब इसके बारे में कुछ प्रॉपर्टीज हैं, जैसे Base is very thin, base को बहुत ही थिन रखा जाता है, ऑर्डर ले सकते हो वन माइक्रोमीटर, यानी बहुत ही ज़्यादा पतला, ठीक है। साथ ही साथ base is lightly doped, lightly doped with impurity, काफ़ी कम मात्रा में इम्प्यूरिटी बेस के अंदर मिलाई जाती है, ठीक है ना। जबकि जो एमिटर है, emitter is heavily doped while collector is moderately doped. तो भयंकर तरीके से डोपिंग की जाती है कि इसके अंदर, एमिटर के अंदर इसमें ढेर सारी इम्प्यूरिटी मिलाई जाती है। बीच में जो बेस है उसको बहुत ही लाइटली डोप किया जाता है, बहुत ही कम इम्प्यूरिटीज मिलाई जाती है। और जो कलेक्टर है वो बीच में रहता है, कुछ हैवीली भी नहीं है और लाइट भी नहीं है, यानी बेस से ज़्यादा डोपिंग है पर एमिटर से कम डोपिंग है, ठीक है ना। तो ये भी याद रखना है आपको। अगली चीज़ आ जाती है सिंबल क्या यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर के लिए जो सिंबल हम यूज़ करते हैं वो कुछ इस तरह से बनाया जाता है, ठीक है ना। ये तीन टर्मिनल हो गए, ये हो गया आपका बेस, ये हो गया आपका एमिटर और ये हो गया आपका कलेक्टर। अब क्योंकि किसी भी पीएन जंक्शन से करंट फ्लो कर सकता है, ठीक है ना, तो करंट की डायरेक्शन जो आप शो करोगे वो बस एमिटर की साइड पे ही शो करोगे। तो अगर आपका ये एनपीएन है, यानी बेस आपका क्या है, पी है, बात समझ आ रही है कि नहीं। एनपीएन ट्रांजिस्टर अगर है तो बेस आपका क्या है, पी है। तो करंट की डायरेक्शन कैसे शो की जाएगी, इस तरह से, समझ आ रहा है। तो इस करंट की डायरेक्शन से आप पहचानोगे कि ये एनपीएन है या पीएनपी है, ठीक है ना। मैं उसका भी बना के दिखाता हूँ दूसरे वाले का, सब कुछ सेम रखा जाएगा। ये हो गया आपका बेस, ये हो गया कलेक्टर और ये हो गया एमिटर। ये अगर आपका पीएनपी ट्रांजिस्टर है, ये अगर आपका पीएनपी ट्रांजिस्टर है तो ये आपका बेस क्या हो गया, एन, ये हो गया आपका पी और ये भी क्या है, पी। तो इस बार करंट की डायरेक्शन इस तरह से शो की जाएगी, कुछ इस तरह से, यानी एमिटर से बेसिकली, क्योंकि एमिटर पॉजिटिव है, उसके अंदर होल्स हैं, पी के अंदर होल्स होते हैं हमें पता है, तो होल्स के ट्रैवल की डायरेक्शन जो होगी वो एमिट करेगा होल्स, और वही डायरेक्शन किसकी हो जाएगी, करंट की हो जाएगी।
समझ आया? आगे देखो, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो है कि नॉर्मल ऑपरेशन के टाइम पे क्या किया जाता है। अगर आप नॉर्मल ऑपरेशन कर रहे हो ट्रांजिस्टर का, तो जो एमिटर बेस का जंक्शन होगा, एमिटर बेस का जंक्शन है, क्योंकि यहाँ पे दो पीएन जंक्शन है, दिख रहा है कि नहीं? सबने नोटिस किया या नहीं किया मुझे नहीं पता, तो मैं बता देता हूँ। दो पीएन जंक्शन है, देखो एक पीएन जंक्शन तो यहाँ है और एक पीएन जंक्शन यहाँ है। तो ये जो जंक्शन है ये तो कौन सा हो गया? एमिटर बेस जंक्शन, एमिटर और बेस का जंक्शन, ठीक है ना। जबकि ये वाला जो हो गया ये किसका जंक्शन हो गया? ये हो गया कलेक्टर बेस जंक्शन। तो जब नॉर्मल ऑपरेशन चल रहा होता है तो हम एमिटर बेस जंक्शन को तो फॉरवर्ड बायस रखते हैं, ठीक है ना, और आप कलेक्टर बेस जंक्शन को रिवर्स बायस रखते हो। कलेक्टर बेस जंक्शन को रिवर्स बायस्ड रखा जाता है। और एक चीज तो क्लियर ही है, basically direction of motion of holes, direction of motion of holes is the direction of current, is the direction of current and is shown by an arrow, and is shown by an arrow on the emitter side. जो एरो मैंने बनाया था वो बेसिकली आपको ये बताता था कि होल्स कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, ठीक है ना। वही बेसिकली डायरेक्शन ऑफ करंट भी कहलाती है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? चलो, तो अब कई तरह से इसे ऑपरेट किया जाता है। मोड्स ऑफ ऑपरेशन की अगर हम बात करें, कैसे कैसे इसे यूज कर सकते हैं, तो बात यह है कि इनपुट के लिए आपको दो टर्मिनल चाहिए होते हैं किसी भी सर्किट में, और आउटपुट के लिए भी दो ही टर्मिनल चाहिए होते हैं। और बेचारे ट्रांजिस्टर के पास कितने टर्मिनल हैं? तीन, ठीक है ना। तो दो इनपुट रखने हैं, दो आउटपुट रखने हैं, पर टोटल टर्मिनल तीन है, तो किसी एक को क्या बनना पड़ता है? कॉमन टर्मिनल बनना पड़ता है। बचपन में क्रिकेट खेला होगा आपने, बैटिंग भी बॉलिंग भी, ठीक है ना, उस तरह की सिचुएशन होती है। तो मान लो कि हम इस तरह का अरेंजमेंट करते हैं, ठीक है ना? यहाँ मैं रजिस्टर लेता हूँ। ये अगर सिचुएशन में लेता हूँ तो पहली बात तो इस करंट से आपको ये समझ आना चाहिए कौन सा ट्रांजिस्टर है, बता सकते हो कौन सा ट्रांजिस्टर मैंने यूज किया है? बताइए कौन सा ट्रांजिस्टर यूज कर रहा हूं मैं? एनपीएन, बिल्कुल सही। जैसे मैंने एनपीएन ट्रांजिस्टर का एक एग्जांपल ले लिया, तो आप देख सकते हो कि बेसिकली एमिटर साइड पे करंट इस तरफ आ रहा है। तो एमिटर जो है वो कॉमन है दो सर्किट में, इनपुट में भी और आउटपुट में भी। तो ऐसे सेटअप को कहा जाता है कॉमन एमिटर सेटअप। इसके अंदर जो है हमने क्या कॉमन रख लिया है, एमिटर को कॉमन रख लिया है। तो ये एक तरह का मोड ऑफ ऑपरेशन है। दूसरा आप क्या कर सकते हो, दूसरी चीज ये की जाती है, बताओ जरा मैं किसको कॉमन रख रहा हूं इस वाले केस में, किसको कॉमन रखा जा रहा है? आप देख सकते हो बीच वाले को कॉमन रखा गया है, तो ये जैसे कॉमन बेस को रिप्रेजेंट करता है, common base mode of operation. और सिमिलरली तीसरा टाइप होता है, ठीक है ना, इस वाले केस में क्या किया गया है, तो इस वाले केस में हमने कॉमन कलेक्टर लिया है। कॉमन कलेक्टर बेसिकली जिसकी ब्रांच में आप बैटरी नहीं लगाते वो कॉमन होता है, ठीक है ना। जिसकी ब्रांच में मैंने बैटरी नहीं लगाई उसको हम क्या कह देते हैं, कॉमन कह देते हैं। तो मैं कह सकता हूँ common terminal, common terminal is taken at zero potential. Common terminal को आप जीरो पोटेंशियल पे लेते हो। बात समझ आई? तो ये तीन मोड ऑफ ऑपरेशन है, किसी एक को कॉमन रखना था, तीनों में से किसी भी एक को आप कॉमन रख सकते हो। आगे हम चलते हैं वर्किंग के ऊपर। वर्किंग कैसे होगी?
ठीक है, तो जब जैसे मैंने यहाँ पे आपको एक डायग्राम दिखा दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने एक आपको सर्किट दिखा दिया है, तो आप देख सकते हो ये कौन सा वाला हमने ट्रांजिस्टर लिया है, क्या कॉमन है इसके अंदर। तो आप देख पा रहे हो बैटरी जिस ब्रांच में नहीं है वो बेसिकली बेस है, तो एक कॉमन बेस ट्रांजिस्टर है आपका, है कि नहीं? ठीक है ना। चलो, ये आपका दिया हुआ है एमिटर इस तरफ, और ये आपका यहाँ पे दिया गया है कलेक्टर, और ये बीच वाला बेस है वो तो आपको पता ही है। ठीक है, तो होता क्या है ये समझने की कोशिश करो। कॉमन बेस ट्रांजिस्टर के अंदर सबसे पहले मैंने वही ले लिया, यही मोस्टली यूज किया जाता है सबसे ज्यादा, ठीक है ना। तो इसके अंदर क्या किया जाएगा, obviously base emitter junction, base emitter junction को तो आप रखते हो फॉरवर्ड बायस्ड, ठीक है ना, फॉरवर्ड बायस्ड रखा जाता है। और base collector junction, base collector junction is reverse biased, ठीक है ना। अब देखो होता क्या है, यहाँ आपका एमिटर है, यहाँ आपका बेस है, यहाँ आपका कलेक्टर है, ठीक है। तो एमिटर के अंदर क्योंकि ये हेवीली डोप्ड है तो इसमें क्या है, ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, है कि नहीं है। अब मैंने बैटरी किस तरह से लगाई है, कुछ इस तरह से लगाई है। तो सिर्फ बेस और एमिटर को देखो जरा आप, इलेक्ट्रिक फील्ड जंक्शन पे कैसे रही होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जंक्शन पे क्या रहेगी, कुछ इस तरह की रहेगी, है कि नहीं। ऑब्वियसली पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ही रहती है। बेस को आपने हायर पोटेंशियल पे लिया है और एमिटर को लोअर पोटेंशियल पे लिया है, तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर फोर्स किस डायरेक्शन में लगता है, राइट की तरफ लगता है। तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो राइट की तरफ फ्लो करना शुरू कर देते हैं, ठीक है ना। अब ऑब्वियसली मैंने इसको एन लिया है, बीच वाला पी रहा होगा और ये भी क्या है, एन है, ठीक है ना। तो अब ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, ट्रैवल करना शुरू करते हैं बेस की तरफ। अब बेस क्योंकि आपका बहुत ही लाइटली डोप्ड है, यानी उसमें होल्स की संख्या कितनी होगी, बहुत ही कम होगी, कह सकते हैं। तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे जो कि कौन एब्जॉर्ब कर लेगा, बेस एब्जॉर्ब कर लेगा। और कलेक्टर बेस जंक्शन को हमने क्या किया है, देखो जरा, उसे आपने रिवर्स बायस्ड किया है। कलेक्टर बेस जंक्शन को हमने क्या किया है, रिवर्स बायस किया है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है इस केस में, इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ऑब्वियसली यही रहेगी इस जंक्शन पर, दूसरे जंक्शन पर। तो ये इलेक्ट्रॉन्स को और उल्टा क्या कर रहा है, इसी तरफ पुल कर रहा है। तो यही आपको करना होता है। एमिटर से पहले आपने एमिटर बेस जंक्शन को फॉरवर्ड बायस किया। डायग्राम समझ आया कि और क्लियर बनाऊँ? आपने एमिटर बेस जंक्शन को फॉरवर्ड बायस किया जिससे इलेक्ट्रिक फील्ड आई इस तरफ, तो इलेक्ट्रॉन पुश हुए बेस की तरफ। अब बेस में क्या थे, बहुत ही कम कम होल थे, तो थोड़े बहुत क्या हुए होंगे, मर्ज हो गए होंगे। लेकिन यहाँ पे कलेक्टर बेस जंक्शन को आपने रिवर्स बायस किया है जिसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर ही आ रही है सेम डायरेक्शन में, तो इलेक्ट्रॉन्स और तेजी से अट्रैक्ट हो जाएंगे किधर, कलेक्टर की तरफ। और कलेक्टर क्योंकि मॉडरेटली डोप्ड है तो वो उसे क्या कर लेगा, एक तरह से कलेक्ट कर लेगा। तो इस तरह से वर्किंग चलती है, ठीक है ना। या हम लिख सकते हैं कि most of the electrons, most of the electrons from emitter, most of the electrons from emitter cross over, cross over to collector, ठीक है ना। Then pass the batteries, then pass the batteries and again reach, and again reach emitter. और फिर से सर्किट में घूम के वो किसके पास ही पहुंच जाते हैं, एमिटर के पास पहुंच जाते हैं। तो ऐसा करने से क्या, हर एक ब्रांच में करंट आ जाता है, ठीक है ना। ऑब्वियसली अब इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो की डायरेक्शन की उल्टी डायरेक्शन में करंट आएगा, तो क्योंकि कलेक्टर की तरफ इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं, यानी कलेक्टर में करंट इस तरह से आना चाहिए। बेस में भी करंट इस तरह से आ जाता है, बहुत छोटा करंट होगा क्योंकि बहुत ही कम इलेक्ट्रॉन्स एब्जॉर्ब हुए हैं। और एमिटर में करंट इस तरह से होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स एमिटर की तरफ जा रहे हैं, पता है कि नहीं। तो इस तरह से करंट आ जाता है जब आप कॉमन बेस ट्रांजिस्टर को यूज करते हो, ठीक है ना।
इसको सिंबल दे दिया जाता है वीईई, जो एमिटर के लिए वोल्टेज आपने लगाया है, और इसे दे देते हैं वीसीसी, यानी जो वोल्टेज आपने लगाया है कलेक्टर की साइड पे। तो डायग्राम से हम सीधा-सीधा कह सकते हैं the current, the current through VEE, यानी एमिटर वाली बैटरी से जो करंट पास होता है इज एमिटर करंट, जिसे आप आई से डिनोट करते हो। Similarly the current through VCC battery, यानी कलेक्टर वाली बैटरी से, उसे आप कलेक्टर करंट कहते हो, आईसी, ठीक है ना। और एक चीज, IB is very very small, is very small because of low percentage of recombination. बहुत ही कम इलेक्ट्रॉन होल का कॉम्बिनेशन हो पाता है क्योंकि ये लाइटली डोप्ड था। हाँ, करंट ऑब्वियसली क्या रहने वाला है, कंजर्व रहने वाला है टोटल। तो एमिटर करंट जो है वो basically base current plus collector current के इक्वल रहता है। ये रिलेशन आपको याद रखनी है, ये थोड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। देखो जरा कोई डाउट है तो बताओ। ठीक है भाई, तो अब कुछ रेशियोज हैं जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं ट्रांजिस्टर में, आपको याद रखना, जिनको बोला जाता है alpha and beta parameter. Alpha and beta parameter for a transistor. अब ये रेशियो बस आपको ये बताता है कि भाई जो करंट है कलेक्टर, बेस और एमिटर में वो किस तरह से रिलेटेड है, ठीक है। तो इन्हें याद रखना है आपको। अल्फा को डिफाइन किया जाता है collector current by emitter current, इनका रेशियो, ठीक है ना। सीधे आपसे इसी तरह पूछा जा सकता है what is the value of alpha. Similarly beta को डिफाइन कर दिया जाता है collector current by base current, ठीक है ना। अब आपको एक चीज पता ही है कि एमिटर का जो करंट है वही बेस करंट और कलेक्टर करंट बना रहा है, तो इनसे आप अल्फा बीटा के टर्म्स में एक रिलेशन निकाल सकते हो। बीटा जो इक्वल आ जाता है वो आ जाता है alpha upon one minus alpha, ठीक है ना। या रीअरेंज कर लो अगर, तो अल्फा आ जाता है आपके पास beta upon one plus beta. तो अल्फा बीटा पैरामीटर किसी भी ट्रांजिस्टर के लिए हमें निकालने होते हैं, जो कि क्या होता है बेसिकली उनके करंट्स का रेशियो। क्लियर है? नोट डाउन कर लो सभी लोग, क्वेश्चंस करने पड़ सकते हैं।
चलो आगे देखो, जिस एप्लीकेशन की हम बात कर रहे थे वो है transistor as an amplifier. Amplifier की तरह कैसे काम करता है ट्रांजिस्टर। अब एम्पलीफायर क्या होता है, ठीक है, तो basically to increase, to increase the amplitude, the amplitude of a signal is called amplification. किसी भी सिग्नल के एम्पलीट्यूड को बढ़ा देना उसे आप एम्पलीफिकेशन कहते हो। और उसके लिए द डिवाइस जो यूज की जाती है, the device used is called an amplifier, ठीक है ना। काम कैसे करता है उसके लिए सर्किट देख लो जरा, ठीक है ना। तो यहाँ मान लो कि आपका इनपुट सोर्स है, ये आपका इनपुट सोर्स यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, और ये ऑब्वियसली बेस है आपका, तो यहाँ से जो करंट फ्लो कर रहा है उसे मैं आई बी कह देता हूँ, करंट इन द बेस। और ये बेस की साइड पे हमने क्या लगाया है, ये हो गए इनपुट टर्मिनल्स। बेस की साइड में हमने एक बैटरी लगाई है ताकि उसे वर्किंग कंडीशन में ला सकें, ठीक है ना। ये है आपका एमिटर, तो एमिटर में जो करंट फ्लो कर रहा है वो इस तरह से दिखाया गया है आई ई। तो जो भी पोटेंशियल डिफरेंस है बेस और एमिटर के बीच में उसे मैं कह देता हूँ V B E, base emitter का वोल्टेज। सिमिलरली कलेक्टर में करंट इस तरह से आ रहा है आई सी, ठीक है ना। और यहाँ है आपका लोड जिसके अक्रॉस आप वोल्टेज मेजर करोगे, इनपुट दिया है और ये हो गया कलेक्टर के लिए जो वोल्टेज हमने सप्लाई किया है। तो यहाँ जो पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है, ठीक है ना, उसे हम कह रहे हैं VCE, कलेक्टर एमिटर के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसे VCE कहा जा रहा है। तो ये आपका कॉमन एमिटर वाला कंडीशन है।
एमिटर को कॉमन रखा गया है बेस के साथ भी और कलेक्टर के साथ भी। तो होता कुछ इस तरह का है ग्राफिकली देखा जाए तो। यहाँ मान लो आपका इनपुट वोल्टेज है, टाइम के साथ उसका ग्राफ, मान लो इस तरह से वोल्टेज आपने इनपुट दिया था, तो टाइम के साथ जो आउटपुट वोल्टेज आना चाहिए वो काफ़ी एम्पलीफाइड सिग्नल आना चाहिए, ठीक है ना। तो इसके लिए जो बेस एमिटर जंक्शन हमने लिया है उसको हमने लिया है फॉरवर्ड बायस्ड। तो ऑब्वियसली क्या होगा, electrons flow from emitter to base, emitter to base, cross it and reach collector. सब में होता वही है, चाहे आप कुछ भी कर लो, हर एक में काम इसी तरह से होता है। आप वोल्टेज इस तरह का सेट करते हो कि एमिटर से इलेक्ट्रॉन्स निकले भारी मात्रा में क्योंकि वो हेविली डोप्ड है, और मेजॉरिटी जो है पार करके बेस को सीधे कलेक्टर के पास पहुँच जाए, ठीक है ना। तो मैं ये कह सकता हूँ कि most of the emitter current, most of the emitter current is equal to collector current. लगभग आप कह सकते हो 0.95 से लेके 0.99 तो कलेक्टर पे पहुँच ही जाता है। बहुत ही कम है जो कि थोड़ा बेस के अंदर फ्लो करता है क्योंकि थोड़ा बहुत रिकॉम्बिनेशन हो जाता है इलेक्ट्रॉन होल का, ठीक है ना। तो वही हम लिख लेते हैं, some holes, some holes of base diffuse by recombination, वो इलेक्ट्रॉन जो एमिटर से आ रहे थे उनके साथ मिल जाते हैं, ठीक है ना, विच कॉजेज बेस करंट, जिसकी वजह से बेस करंट आता है, ठीक है। अब मान लो कि base, if base absorbs excess electrons, बात यह है कि देखो अब बेस में कुछ होल्स तो पहले से होंगे, ठीक है ना, और क्योंकि आपने थोड़ी इंप्योरिटी मिलाई है तो उसमें और भी होल्स हैं, तो मान लो जो नेचुरल होल्स थे वो इलेक्ट्रॉन से फिल हो गए और जो इम्प्योरिटी की वजह से होल्स थे वो भी इलेक्ट्रॉन से फिल हो गए, तो बेस जो है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाता है, बेस बिकम्स नेगेटिवली चार्ज्ड, हद से ज़्यादा अगर इलेक्ट्रॉन से एब्जॉर्ब कर ले तो नेगेटिवली चार्ज्ड।
And opposes flow of electrons. फिर ये क्या करने लग जाता है, जो एमिटर से और इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं उनको अब अपोज करने लग जाता है, करेगा ही ऑब्वियसली, ठीक है ना। तो इस समय पे अगर base current is slightly increased, voltage वगैरह चेंज करके अगर आप बेस करंट को हल्का सा बढ़ा दो, ठीक है, तो देखा जाता है collector current increases, collector current increases, क्योंकि वो क्या करता है, बेस करंट बढ़ने से नंबर ऑफ होल्स उसके अंदर अचानक से बढ़ जाएँगे और नेगेटिव चार्ज उसके ऊपर घट जाएगा और वो फ्लो को क्या कर देगा, बंद कर देगा, ठीक है। तो इसी प्रोसेस को हम एम्पलीफिकेशन कहते हैं। यानी बस आपको ये याद रखना है कि हल्का सा बेस करंट चेंज करके अगर आप कलेक्टर करंट को बढ़ा सकते हो तो उसे आप क्या कहते हो, एम्पलीफिकेशन कहते हो। आरएल जो हमने यहाँ पे लिया है वो लोड रेजिस्टेंस है और वो काफ़ी हाई रेजिस्टेंस लिया जाता है। जो लोड हमने अप्लाई किया था लोड रेजिस्टेंस, वो हम कैसा लेते हैं, हाई लेते हैं, ठीक है ना। चलो अब आपने क्या किया है, ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज लगाया था यहाँ पे इनपुट में, देखो जरा, ठीक है। तो ये ईबी तो फिक्स है, ईबी तो फिक्स है, लेकिन ये वोल्टेज तो लगातार बदल रहा होगा, तो मैं कह सकता हूँ वोल्टेज अक्रॉस बेस एमिटर लगातार बदल रहा होगा, है कि नहीं। तो क्योंकि voltage across base emitter is changing with time, time, तो जो बेस करंट होता है वो भी चेंज होता है, बेस करंट चेंजेस, ठीक है ना। अभी हमने कहा ही था अगर आप कांस्टेंट, अ, करंट फ्लो करा रहे होते तो, तो बेस नेगेटिवली चार्ज हो जाता और इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल करने लग जाता, पर अब क्योंकि वोल्टेज लगातार बदलेगा तो उसकी वैल्यू भी बदलेगी, ठीक है ना। तो ऐसे में जो करंट गेन निकाला जाता है, the current gain delta IC by delta IB, यानी बेस करंट में चेंज होने से कलेक्टर करंट का जो चेंज आया है, ये जो रेशियो अगर मैं निकालता हूँ ये नियरली आपके पास 50 आता है, 50 गुना। तो आप ऐसा सोच के देखो कि अगर आपने एक एम्पियर से, एक मिली एम्पियर से बेस करंट को चेंज किया तो कलेक्टर करंट 50 मिली एम्पियर से लगभग बदल जाता है, ठीक है ना। So voltage across the load also changes. जो लोड आपने बाहर रखा है उसके अक्रॉस वोल्टेज भी चेंज हो जाएगा और वो डेल्टा we मैं कह सकता हूँ R L into delta I C, क्योंकि ऑब्वियसली कलेक्टर करंट जहाँ फ्लो कर रहा है वहीं तो हमने लोड लिया है, देख सकते हो आप। तो अगर कलेक्टर करंट में चेंज आएगा तो फिर लोड के अक्रॉस वोल्टेज में भी क्या आएगा, चेंज आएगा। और क्योंकि लोड हमने बहुत हाई लिया है, डेल्टा आईसी बहुत हाई है, तो डेल्टा we जो आता है वोल्टेज में चेंज वो काफ़ी ज़्यादा आता है, इसलिए इसे हम कह देते हैं एम्पलीफाइड आउटपुट या एम्पलीफाइड वोल्टेज। तो ये पूरी उसकी वर्किंग है। अब क्वेश्चंस में आपसे पूछे जाते हैं गेन्स। गेन यानी कि कितना फैक्टर से बढ़ा कोई भी क्वांटिटी। तो किसी भी एम्पलीफायर के लिए आपसे पहली चीज पूछी जा सकती है वोल्टेज गेन। वोल्टेज गेन याद रखना है आपको, वो सिंपली हो जाता है V output by V input, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। यहाँ पे अगर हम डिफाइन करें डायनामिक रेजिस्टेंस, क्योंकि पीएन जंक्शन के लिए डायनामिक रेजिस्टेंस ही डिफाइन किया जाता है, तो dynamic resistance of base emitter junction अगर मैं उसे बोल देता हूँ आर बी ई, और बेस एमिटर क्या था, इनपुट रेजिस्टेंस था, क्योंकि बेस की साइड से आपने इनपुट दिया था, ठीक है ना। तो डेल्टा आई बी आप निकाल सकते हो, वो हो जाता है voltage input by R B E. फॉर्मूले नोट करते जाओ साथ साथ, ठीक है ना। सिमिलरली दूसरी चीज कोई आपसे पूछ सकता है collector current, collector current IC, तो वो हो जाता है beta times I B. Beta आपको पता होना चाहिए, बीटा क्या है, रेशियो ऑफ गेन, ठीक है ना। तो डेल्टा आई सी ये हो जाता है beta times delta I B, change के लिए भी वैलिड रहेगा। आई बी अभी हमने निकाला ये डेल्टा आई बी, तो बेसिकली कलेक्टर करंट में कितना चेंज आएगा वो भी आप निकाल सकते हो इस फॉर्मूले से। यानी अगर हमें इनपुट रेजिस्टेंस पता है, इनपुट वोल्टेज पता है और बीटा अगर हमें पता है, तो फिर हम क्या कर सकते हैं, बीटा जो किया है आई सी बाय आई बी, तो आप क्या कर सकते हो, change in collector current calculate कर सकते हो। यहाँ से आपको मिल जाएगा आउटपुट वोल्टेज।
जो कि सिंपली क्या होगा, लोड का रेजिस्टेंस इंटू डेल्टा आईसी, है कि नहीं। तो बस वी आउटपुट आपको मिलता है beta V input resistance of load upon resistance of base emitter junction, ठीक है ना। तो जो वोल्टेज गेन हम कैलकुलेट कर रहे थे, यानी कि V output by V input, वो सिंपली मिल जाता है beta resistance of load by resistance of base emitter junction. तो किसी भी एम्पलीफायर के लिए एक तरह से वो क्या है, फिक्स है। अगर आपको लोड का रेजिस्टेंस पता है, बेस एमिटर जंक्शन का रेजिस्टेंस पता है और बीटा जो कि है आईसी बाय आईबी वो पता है, तो हम क्या बता सकते हैं, वोल्टेज गेन बता सकते हैं। यही मेन फॉर्मूला है, इसे नोट डाउन कर लो। सिमिलरली आता है करंट गेन, ठीक है ना। तो बीटा आपको पता है ये मिल चुका है delta IC by delta IB, ठीक है ना। इसी को आप करंट गेन कह देते हो, कितना करंट में गेन हुआ बेस को चेंज करने से, कलेक्टर का कितना करंट चेंज हुआ उसे हम कह देते हैं करंट गेन। सिमिलरली कोई पावर गेन आपसे पूछ सकता है, तो पावर गेन क्या हो जाता है, input power, output power by input power, तो उसको भी पुट कर दो वैल्यूज, दोनों बेसिकली मल्टीप्लाई हो जाएँगे, तो वो क्या हो जाएगा, beta square resistance of load by resistance of BE, ठीक है ना। एक और टर्म डिफाइन कर दी जाती है जिसे हम कहते हैं ट्रांसकंडक्टेंस। ट्रांसकंडक्टेंस या ट्रांसफर कंडक्टेंस, सिंबल होता है जीएम। ये basically use to measure small change in VBE, base emitter junction के वोल्टेज के हल्के से चेंज से जो लार्ज चेंज आता है कलेक्टर करंट में, ठीक है ना? तो इसे आप कह सकते हो delta I C by delta V B E. पूरी कहानी मतलब वही है, एम्पलीफायर में आप हल्का सा वोल्टेज बेस एमिटर जंक्शन का फ्लक्चुएट कर रहे हो और उसकी वजह से कलेक्टर करंट कितना ज़्यादा बढ़ जा रहा है, जिसकी वजह से लोड के अक्रॉस वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जा रहा है, एम्पलीफाई हो जा रहा है, वही सब आपसे पूछा जाता है। ठीक है, चलो कुछ क्वेश्चंस करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन सारे टॉपिक जो अब तक पढ़े हैं उन सबसे मर्ज रहेंगे, मिक्स रहेंगे, तो पुराने टॉपिक्स भी इसमें हैं। तो in a P type, in a P type semiconductor the acceptor level, the acceptor level is 57 milli electron volt above the valence band. तो आपको बताना है find maximum wavelength of light which can create a hole, which can create a hole. ठीक है ना, तो बेसिकली वैलेंस बैंड से आपको पहुंचाना है किसमें, एक्सेप्टर के अंदर, ताकि वो एक्सेप्ट कर ले। तो होल बनाने के लिए कितनी मैक्सिमम वेवलेंथ यूज कर सकते हैं हम, ट्राई करो। ठीक है, तो ये तो बेसिकली फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जैसे ही क्वेश्चन है, आपको सिर्फ इतनी एनर्जी क्रिएट करनी है, है कि नहीं। तो मैं कह सकता हूँ एच सी बाय लैम्डा ये हो जाना चाहिए 57 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और लैम्डा आपको मिल जाएगा H C by 57 milli electron volt. चाहो तो वैल्यूज पुट कर दो या फिर 12400 भी यूज़ कर सकते हो। Ten is to power eight upon fifty seven milli electron, और ये जो हमें मिल जाएगा two point one eight to ten is to power minus five metre. ठीक है ना, ये हमें वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, साधारण सही क्वेश्चन था ये तो। एक ट्रांजिस्टर पे ट्राई कर लेते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है a change of, a change of 8 milli ampere in the emitter current emitter current brings a change of 7.9 milliampere in collector current. तो क्वेश्चन है how much change, how much change in base current would bring the same change of 7.9 milliampere in the collector current. Also find alpha and beta. Try करो। हम्म, तो देखो, अ, सबसे पहली बात तो आपको पता है आई एमिटर ये होता है I base plus I collector. तो मैं कह सकता हूँ चेंज इन एमिटर ये होगा change in base plus change in collector. अब बताया गया है कि 8 मिली एम्पियर जब एमिटर को चेंज किया तो कलेक्टर चेंज हुआ 7.9 मिली एम्पियर, यानी चेंज इन बेस कितना था तो वो था 0.1 मिली एम्पियर। अरे अब सीधी सी बात है कि जब आपने एमिटर को चेंज किया 8 मिली एम्पियर से तो बेस में चेंज आया 0.1 मिली एम्पियर और उसके करस्पॉन्डिंग कलेक्टर में चेंज आया 7.9 मिली एम्पियर का। तो ऑब्वियसली बेस को कितना चेंज करना चाहिए हमें, 0.1 मिली एम्पियर से चेंज कर देना चाहिए, ताकि कलेक्टर में चेंज कितना आ जाएगा, 7.9 मिली एम्पियर का आ जाएगा। ठीक है ना। सेकेंड पार्ट में हमसे अल्फा और बीटा पूछा गया है। अल्फा हो जाता है आपके पास delta I C by delta I E. तो कलेक्टर में चेंज आया है 7.9 मिली एम्पियर का, बाय बेस में आया था 8 मिली एम्पियर का। ठीक है ना, सिंपल है एकदम, आपको बस रेशियो लेना है। ये सॉल्व करने से हमें मिलेगा 0.99। और बीटा अगर बोला जाए तो बीटा हो जाता है हमारे पास क्या, delta I C by delta I B base का, यानी 7.9 milli ampere by 0.1 milli ampere, यानी ये आपको मिल जाएगा 79। कोई डाउट किसी को? क्लियर है? चलो एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। तो in a common emitter amplifier, in a common emitter amplifier When 20 millivolt is added to base emitter voltage, the base current changes by 20 microampere and collector current by and collector current by 2 milliampere. The load resistance, the load resistance is 5000 ohm. तो आपको बताना है फाइंड बीटा, सेकेंड पार्ट में बताना है इनपुट रेजिस्टेंस यानी कि आर बेस एमिटर, सी में आपको बताना है ट्रांस कंडक्टेंस और डी बताना है वोल्टेज गेन। चलो भाई ट्राई करो। चलो भाई देखो, तो पहली चीज़ तो आपको बतानी है बीटा, जो कि प्योरली फॉर्मूला बेस्ड है। बीटा आ जाता है हमारे पास change in collector current by change in base current, तो वो हमें दिया गया है 2 milli ampere by 20 micro ampere, और ये सुंदर सा 100 हमारा आंसर आ जाएगा। सेकेंड चीज़ पूछी गई है इनपुट रेजिस्टेंस, तो इसके लिए मैं रिलेशन यूज़ कर लेता हूँ डेल्टा आई सी यानी कलेक्टर करंट का चेंज, ये होता है beta input voltage by R B E. अगर सारी वैल्यूज पुट की जाएँ तो यहाँ है 2 मिली एम्पियर, ये होना चाहिए बीटा 100 इंटू 20 मिली वोल्ट से चेंज किया गया है voltage upon R B E. Solve करने से आपको आर बी ई या इनपुट रेजिस्टेंस जिसे हम कहते हैं वो मिल जाएगा 1000 ओम। तीसरा पूछा गया था ट्रांस कंडक्टेंस यानी कि जी एम, जो होता है change in collector current by change in base emitter voltage. तो ये तो 2 मिली एम्पियर दिया ही गया है और बेस एमिटर वोल्टेज को 20 मिली वोल्ट से चेंज किया ही गया है, मिली वोल्ट से। ये मिल जाता है आपको 0.1 ओम इनवर्स या महो बोलते हैं इसे, ठीक है ना, ओम का उल्टा। और चौथी चीज़ है आपकी वोल्टेज गेन, जो कि सिंपली है beta resistance of load by resistance of base emitter junction यानी इनपुट। तो 100 इंटू लोड का दिया गया है क्वेश्चन में 5000 बाय बेस एमीटर का हमने निकाल ही लिया है 1000, ये मिल जाता है हमें 500। ये हो गया हमारा आंसर। कोई डाउट किसी को? तो यहाँ आपका SEMI CONDUCTOR खत्म हो जाता है, ठीक है।